हलो एब्रीबन कैसे हैं आप साब आज बनाने जा रही हो न्यू डिजाइन डॉर मेट इससे आप टेवल मैट भी बना सकते हैं बड़ा बनाएंगे तो पूजा का आसन भी बना सकते हैं और देखे इसे बनाने के लिए मैंने दो कलर की बूर ली है तेन नमबर सलाई ली है तो देखे सबसे पहले मैं यहाँ पे फंदे डालती हूँ तो जिस कलर से आपको ये flower रखना है उस कलर से आप फंदे ले लिजिए इसमें पहले इस तरह से फंदे में simple डाल रही हूँ आप किसी भी तरीके से डाल सकते जिस तरह से आपको फंदे डालना आता हो है कि इसमें 22 पंदे डालूंगी यहां पहला है यहां पहला है लिए-बिस फंदे यहां पे फ्रॉवर डालूंगी और दो फंदे यहां यह रखके हुए है तो देखिए में हम दीजाइन कर लेंगे दो भंदे फिंक से बनें और यहां पे यहलो बाले मेंसे दो भंदे रख हम चार, यह बनेंगे दो इसके बाद देखिए यह लो कलर से बनेंगे आप देखे एक, दो, तीन, चार, पाच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, वारे, तेरे, चवदे, पंद्रे, सोले, यह देखे, यहाँ पर सोले फंदे मैंने यलो बना लिये हैं, और देखे, दो फंदे यह पिंक बना लिये ते, दो यह छोड़ दिये, 20 फंदों में इस तरह से, यहाँ पर यह रो कंप्लीट हो गई, दो छोड़ दिये बिना बुने, आप देखे, ऐसे हम पलट लेंगे, और यहाँ से, उल्टा बुनते हुए, पूरी रो कंप्लीट करेंगे, इस रो में, जो जैसा कलर है, उसको हम बैसे ही बनाएगे, इसको देखे, इस तरह से क्रॉस करावना है, ऐसे कर दिया, पिंक को अपने तरफ से ऐसे लाएगे, और यहाँ पर चार फंदे हम बनाएगे, यहाँ से पलट लेंगे, अब देखे, इस फंदे को हम उतार लेंगे, बूल को यहाँ से ऐसे अपने तरफ लाएगे, और यहाँ पर यह चार फंदे पिंक बने, अब देखे, दो फंदे हम फिर से यलो बाले पिंक से बना लेंगे, ऐसे, और देखे, यहाँ से थोड़ा सा इसको टाइट रखेंगे, अलका सा ऐसे, अब यहां से देखिए, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारे, बारे, यह देखिए, दो फंदे बिना बुने छोड़ दिये, इस रों में हमने बार फंदे बुने, यहीं से इसको पलट लेंगे, और यहां से जो जैसा कलर है, उसको हम वैसे ही बुनते जाएंगे, इस तरीके से यह रो भी, यहां तक कम्प्रीट होगी, इसको हम ऐसे करेंगे, इसको आगे लाएंगे, पिंक वाले को, ऐसे, और यह वाले फंदे, पिंक कलर से बना देंगे, यहां से फिर से पलट लेंगे, आप देखिए, इसी तरह से हम बनाएंगे इसको, और देखिए, बारा फंदे पिंक के हो जाएंगे, और दस फंदे यहां पे दो दो करके छोड़ देंगे, तो हम बना लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं, यह देखिए, यहां पे मैंने बारा फंदे पिंक के कर लिये हैं, और दस फंदे यह छोड़ दिये हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छाग दूने, बारे आप देखिए यहां से कली हम अंदर के साइड ले गए पहले अब उपर के साइड ले जाएंगे तो यहां से देखिए इस भंडे को हम उतार लेंगे इस रो में हमने दस भंडे बुने और देखिए यह इस तरह से दो फंदे मैंने बना लिए और देखिए इन फंदों को भी हम इस रो में बना लेंगे लाश्ट में स्रिफ दो फंदे हम नहीं बनेंगे इसको हम पलट लेंगे और यहां से ऐसे बनाएंगे इसको हम क्रोस करा देंगे यह रो ऐसे ही बनाते जाएंगे लाश्ट तक उल्टा इसको इदर से बुन लेते हैं और इस साइड से उतार लेते हैं तभी यह आपके इस तरह से चैन आएगे इस साइड इसको तार लिया बूल अपने तरफ किया अब देखे दो तीन चार पांच छे साथ आठ यह देखे आठ फंदे बनें और देखे अब यह दो फंदे हम पिंक वाले यह लोसे बना लेंगे ऐसे इस तरह से और देखे लाश्ट में दो फंदे छोड़ते जाएंगे यह देखे यही से पलट लिया अब देखे इसको हम ऐसे क्रॉस कराएंगे आप देखे इसी तरीके से यहां पर दो दो करके हम यलो वाले लाश्ट दो फंदे तक करेंगे और इधर दो दो करके दस फंदे छूट जाएंगे और यह 10 फंदे यलो वो जाएंगे, तो हम कर लेते हैं फिर दिखाते हैं यह देखे इस तरह से मेरे लाश्ट दो फंदे तक यह यलो बुआ कर लिये और यहां पर देखे यह 10 फंदे छूट गए ऐसे सिते अब यहाल से करते हुरे जाएंगे और दोधो फंदे इधर कर से लेते जाएंगे तो तक जरות क्लिए से फन्देट होसे हमारे पास यहां फिर फ्न्थे में इस फीलिवट ëैये कि इसी तरीके मैं यह बनाकर कम्प्पीट करती हूं फिर आपको दिखाते हैं यह देखिए इस तरह से आठ कलियों में पूरा हो गया है आप देखिए यहां से हम सभी फंदे बंद कर देंगे यह देखिए उपर के साइड कली जा रही है इधर से ऐसे हाप कली इधर बनी हो यह हाप स्टार्टिंग में बन गई थे इनको हम मिला देंगे तो पूरी कली कंप्लीट हो जाएगी अब देखिए यहां से हम यह दो फंदे फिंग कलर से बंद करेंगे ऐसे यह देखिए दो काई किया बापस इस फंदे को अब देखिए यहां से हम यलो कलर लगा लेंगे अब सारे फंदे हम यलो कलर से बंद करेंगे ऐसे तो हम कर लेते हैं फिर दिखाते हैं आपको ये देखिए सभी फंदे मैंने खिरोज कर दिये आप देखिए इसको उल्टा करेंगे और यहां से हम ऐसे मिलाते हुए पूरा ऐसे पकड़ लेंगे और सिल देंगे यह देखिए ऐसे पकड़ लेंगे थोड़ा सा फीच लेंगे इसको इस वाली कली को जहां से भंदा श्टार्ट किये थे मैंने और मिलाते हुए ऐसे सिलते जाएं आप देखिए यहां पर हम यह थोड़ा सा पिंग कलर से टांक देंगे यह देखिए इस तरह से मैंने यह बना के कम्पीर कर लिया सेंटर में मैंने फ्लॉवर लगाया आप चाहें तो प्रोसिय का भी लगा सकते हैं बना के यह पॉम पॉम लगा सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजेगा थेंक यू